इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जिससे हृदय के लिए पूरे शरीर में रक्त पंप करना आसान हो जाता है। इससे आप में हौट अटैक या स्ट्रोक होने का जोखिम कम हो जाएगा। कॉटल एलिन टैबलेट को खाली पेट या खाने के साथ लिया जा सकता है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तैय समय पर लेना बहतर होता है। डोग्ज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी। अगर आ इसे लेना तब तक बंद न करें जब तक कि आपका डॉक्टर ऐसा करने के लिए आपको नहीं कहता। आप एक्टिव रहकर धूमडपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करें। इससे दवा को बहतर तरीके से काम कर करने में मदद मिलती है। इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट में आपके टखनों या पैरों यानि की इडिमा में सूजन, सिर्दर्द, नींदाना, चक्कर आना, ठकान, स्वाद में बदलाव और पेट खराब होना शामिल हैं। चूंकि इससे नींदाना और चकर आ इशान है या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किड्नी या लिवर से संबंधित कोई समस्या या बहुत अधिक डिहाइडरेशन है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद